हाय एवरीवन, और इस नई वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। तो इसमें हम Wren & Martin की जो बुक है English grammar एंड कंपोजिशन, उसका जो समरी है, मतलब हर चैप्टर जो लगभग दो से तीन पेजेस में जो चैप्टर है, तो उसको हम मतलब समराइज़ करके उसको मैं एक वीडियो में कवर कर रहा हूँ। तो अब तक हमने दो चैप्टर कवर कर लिए हैं, तो ये तीसरा चैप्टर है और जिसमें हम कवर करेंगे फ्रेज और क्लोज को कवर करेंगे। तो जैसे जैसे धीरे धीरे करके इन वीडियोस को देखोगे, मतलब पहली वीडियो, दूसरी वीडियो या तीसरी वीडियो है, तो धीरे धीरे करके आपको जो टर्म्स है ना English grammar में जो यूज़ होते हैं, जैसे फ्रेज, हम बोलते हैं कि ये फ्रेज है, ये क्लोज है, ये सेंटेंस है, ये डिक्लेरेटिव है, ये अफर्मेटिव है, ये नेगेटिव है, इम्परेटिव सेंटेंसेज है, या फिर ये प्रेडिकेट है, सब्जेक्ट है। तो धीरे धीरे करके जो English grammar में, इंग्लिश में जो टर्म यूज़ होते हैं, धीरे धीरे आप उनको सीखोगे। और इस किताब में इसको मतलब इस इतना सिस्टमेटिक तरीके से इसको रखा गया है ना कि आप स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को, एक फाउंडेशन आपका ऐसा होगा ना कि अगर आप मतलब टीचिंग भी करना चाहते हो, जैसे आप छोटे बच्चों को पढ़ाना चाहते हो, तो आप इन वीडियोज़ की मदद से जो, जो छोटे बच्चों या फिर आप पेरेंट्स हो, आप छोटे बच्चों को पढ़ाना चाहते हो, उनको उनकी किताबों से देख के इंग्लिश में उनको पढ़ाना है, तो आप ईजिली इन वीडियोस से आपको मदद मिलेगी। और इसके अलावा जो ये मैं वीडियो प्रिपेयर कर रहा हूँ, तो ये वीडियो है उन बच्चों के लिए जो किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, वो कोई भी एग्ज़ाम हो सकता है, वो UPTGT, PGT का जो इंग्लिश का एग्ज़ाम है उसमें मदद करेगा। इसके अलावा KVS, NVS या फिर SSC या बैंकिंग की आप तैयारी कर रहे हैं, उसमें भी ये जो वीडियोज़ हैं आपको मदद करेंगी। ओके, तो चलिए फिर आज के चैप्टर को करते हैं स्टार्ट। तो आज का चैप्टर हमारा है फ्रेज और क्लोज का। तो देखो इस बुक के बारे में थोड़ा सा आपको बताऊंगा, इनके चैप्टर्स के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो चैप्टर्स हैं इसके वो किस तरीके से डिज़ाइन किए गए हैं। तो आप इसको इस तरह से देखो कि जो एक चैप्टर है उसको कई बार करके पढ़ाया गया है, मतलब कि हर चैप्टर को तो नहीं, मतलब जो चैप्टर इनको लगता है कि हाँ इसको हम एक बारी में नहीं समझ सकते, जैसे कि ये जो तीसरा चैप्टर है हमारा, मैं इसको एक बार बताऊंगा आपको, हाईलाइट करते हैं इसको। देखो पहला चैप्टर तो मैंने आपको पढ़ा दिया, टेंसेस का चैप्टर, पहले वीडियो में टेंसेस मैंने कराए, छोटा सा चैप्टर है और मैंने इसको पंद्रह से बीस मिनट में समझा दिया। उसके बाद हमने दूसरा चैप्टर पढ़ा सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट को, तो उसको भी हमने सीख लिया है। अब तीसरा जो चैप्टर हम आज पढ़ेंगे वो हमारा है फ्रेज और क्लोज का। तो ये फ्रेज और क्लोज ऐसा नहीं है कि इस चैप्टर में पूरा हो जाएगा, मतलब ये एक, एक स्टार्टिंग कर रहे हैं, ये सिर्फ आपको इतना बता रहे हैं कि किसी सेंटेंस के अंदर आपने ये तो जान लिया कि ये सब्जेक्ट है, ये प्रेडिकेट है, लेकिन इसके अलावा जैसे फ्रेज किसे कहते हैं, एक ही सेंटेंस में सेंटेंस कितने होते हैं अब आपको पता है। अब आप ये नहीं बोल सकते सर मुझे सेंटेंस के बारे में नहीं पता। अगर मैं बोलता हूँ डिक्लेरेटिव सेंटेंस है, मैं बोलता हूँ असर्टिव सेंटेंस है, तो आपको पता होना चाहिए कि किस बारे में बात कर रहे हैं, उसकी क्या पहचान है। ओके, तो उसमें फ्रेज और क्लोज को समझेंगे कि ये है क्या। तो इसमें मैं आपको आज थोड़ा सा बेसिक बताऊंगा, इस चैप्टर को हम दोबारा भी करेंगे जब एक क्लोज चैप्टर हम पूरा समझेंगे। तो यहाँ हम केवल एक अंडरस्टैंडिंग करेंगे कि फ्रेज किसे कहते हैं, क्लोज किसे कहते हैं, और इसके बेसिस पर हम आगे जो चैप्टर्स आएंगे और ये कितनी तरह के होते हैं उसको हम जानेंगे। इसके बाद जो अगला चैप्टर हमारा होगा वो पार्ट्स ऑफ स्पीच का होगा। आप कहोगे सर पार्ट्स ऑफ स्पीच तो हमारी एट होती हैं, जैसे नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, कंजंक्शन है, प्रेपोजिशन है। तो फिर ये पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या, देखो इसमें क्या होगा फोर्थ चैप्टर में, तो मतलब उसने यहाँ पर पार्ट्स ऑफ स्पीच में पूरा उसको हम जितनी भी हमारी पार्ट्स ऑफ स्पीच है उसको हम अलग अलग चैप्टर में पढ़ेंगे, लेकिन हमने इसको यहाँ पर एक समराइज तरीके से मैं आपको पढ़ाऊंगा कि हम पूरा का पूरा जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है वो होती क्या है। तो अगले चैप्टर में हम पढ़ेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच को। इसमें हम तीसरा चैप्टर, मतलब ये तीसरी वीडियो है, तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो फ्रेज और क्लोज को, तो मैं चाहता हूँ कि अगर आपने पहले भी पढ़ रखा है सेंटेंस या फिर सब्जेक्ट प्रेडिकेट, आप एक बार बस उसको देख लो। ओके, जिसमें देखो ऐसा होता है ना कि चाहे आप मैथ्स की बात करो चाहे आप इंग्लिश की बात करो, तो एक कॉन्सेप्ट को आप ध्यान रखो कि जो चीज़ आपको आती है ना और जो चीज़ आपको नहीं आती, तो सबसे पहले उसको पढ़ लो जो चीज़ आपको नहीं आती। तो जब आपको जो चीज़ आपको नहीं आती अब उसको पढ़ लोगे तो फिर आपके लिए वो आसान हो जाएगी, और जो आपके लिए आसान है मतलब जो चीज़ आपको आती है वो तो फिर आपके लिए आगे भी आसान ही रहेगी ना। हम गलती ये करते हैं कि जो चीज़ हमें आती है ना उसी को बार बार रिपीट करते जाएंगे, रिपीट करते जाएंगे, उसको तो हम बहुत अच्छा कर लेंगे, लेकिन जो चीज़ हमें नहीं आती है जिसमें हमें डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ती है उसको हम बार बार स्किप करते हैं, स्किप करते हैं, फिर बाद में वही हमारा हिंड्रेंस बन जाती है और क्वेश्चन हमसे नहीं हो पाते। ठीक है, तो जो चीज़ आपको जैसे नहीं आती उसको कर लो, और ये तो देखो सिस्टमेटिक तरीके से, तो इसको तो आप पूरा ही फॉलो करो। और नीचे मैं आप टेलीग्राम का चैनल का जो है लिंक प्रोवाइड करूंगा आपको, तो आप क्या करो उसमें ज्वाइन कर लो और उसमें आपको पीडीएफ मिलेगी। वैसे मैं गूगल ड्राइव का लिंक भी इसमें डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर समझो इसको, आ, तीसरा चैप्टर है। अब इसमें हम क्या सीख रहे हैं, फ्रेज और क्लोज को समझ रहे हैं। तो देखो जो पुराने चैप्टर्स हैं ना उनको याद रखना, उन्हीं के बेसिस पर मैं आपको इनको समझाऊंगा। देखो क्लोज को समझेंगे अभी, पहले फ्रेज को समझ लेते हैं। देखो फ्रेज मतलब होता है कि इन्फॉर्मेशन। फ्रेज को अगर हम कहें कि फ्रेज है क्या, तो फ्रेज एक इन्फॉर्मेशन है, ये एक सेंटेंस में ही इस्तेमाल होता है। मतलब क्या है, ये ग्रुप ऑफ वर्ड तो होता है, तो ग्रुप ऑफ वर्ड्स इन जैसे इन अ कॉर्नर, खाली इतनी सी बात बस। देखो मतलब ये भी, इसमें भी क्या होता है, इसमें भी बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, दो होते हैं, तीन वर्ड, जैसे इन अ कॉर्नर लिखा है, या फिर it makes sense but not complete sense. ये सेंस तो देता है लेकिन पूरा कंप्लीट सेंस नहीं देता। देखो अगर शब्दों का ऐसा समूह जिसका कुछ पूरा सेंस निकल जाए तब तो उसको सेंटेंस कहेंगे ना। तो मतलब ऐसा छोटा सा ग्रुप है जिसको पढ़ के हमें केवल पूरी जानकारी नहीं मिलती, हमें केवल कुछ जानकारी मिलती है, तो उसको फ्रेज बोलते हैं। इसकी पहचान क्या है, इसकी पहचान देखो ये है, जैसे इसमें समझो the sun rises in the east, तो यहाँ पर जो इन द ईस्ट है, ये इतना सा जो पार्ट है ये हमारा क्या है, ये फ्रेज है। फ्रेज में ये होता है सब्जेक्ट आप नहीं होता, सब्जेक्ट और वर्ब नहीं होता, उसमें केवल एक इंफॉर्मेशन होती है। Such a such a group of words which makes sense but not complete sense is called phrase. जैसे आपने ईडियम्स और फ्रेजेस के बारे में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो हम पढ़ लेंगे। यहाँ पर एक फ्रेज टर्म है जिस, जिसका मतलब मैं आपको फिर से बताता हूँ, शब्दों का ग्रुप कह सकते हैं। जैसे कि मतलब जो वर्ड्स ऑफ, हमने कहा दो से तीन चार शब्द लिखे हैं, उनको जोड़कर हमने ग्रुप बनाया, उसका कुछ पूरा मीनिंग नहीं निकल रहा आपको उसको पढ़ के। जैसे इन द ईस्ट क्या, the sun rises in the east, तो पूरा का पूरा तो ये है सेंटेंस, लेकिन इसमें जो ये वाला पार्ट है इन द ईस्ट, देखो इसकी पहचान ये होती है कि इसमें सब्जेक्ट नहीं होता। अगर अलग से लिखा है सब्जेक्ट, पहचान यही है। अगर मैं आपको देखो इसमें सेकंड में देखो Humpty Dumpty sat on a wall, तो जो इसमें लिखा है ना ऑन अ वॉल, लिखा there came a giant to my door, तो to my door of a great beauty, the top of the mountains, तो of the mountains, show me how to do it, how to do it. तो जिसमें इतनी सी बात लिखी है, फ्रेज है, ये फ्रेज है। देखो the sun rises in the east, तो इसमें कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। जो हमारा जो एक सेंटेंस होता है उसमें मतलब एक सब्जेक्ट होता है, एक वर्ब होता है, एक ऑब्जेक्ट होता है। तो ऑब्जेक्ट तो है नहीं इसमें, तो इसमें जो इन द ईस्ट है वो क्या है, एक फ्रेज है। इतनी बात समझो कि फ्रेज होते क्या है, वो केवल एक इंफॉर्मेशन देते हैं, वो कंप्लीट सेंस नहीं देते, लेकिन वो ग्रुप होते हैं शब्दों का। इतनी बात समझ में आ गई। अगर मैं आपसे पूछूं कि in the sun rises in the east, तो उसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट बताओ। आप कहोगे सर पुराने चैप्टर का टेस्ट ले रहे हो, हाँ ठीक है बताओ जरा। तो उसमें the sun rises in the east, तो उसमें लिखा है ना द सन, तो ये इसमें क्या है, सब्जेक्ट है, और जो बाकी बचा हुआ है वो प्रेडिकेट है। तो आपको क्या समझना है, जब आपसे जो चीज़ पूछा जाएगा उसका जवाब देना है आप, लेकिन पता आपको सब है, आपको ये भी पता है द सन सब्जेक्ट है, राइजेज इन द ईस्ट पूरा का पूरा प्रेडिकेट है, लेकिन राइजेज क्या है वर्ब, लेकिन इन द ईस्ट ये क्या है, यहाँ पर ये फ्रेज है। ठीक है, अब मैं इसी को, इस फ्रेज को ब्रेक करूं, अभी जब आगे आगे धीरे धीरे चैप्टर सब पढ़ोगे ना, आपको चीज़ें पता चलेंगी। जैसे इन यहाँ पर क्या है, अगर मैं आपसे कहूँ यहाँ पर जो इन है वो क्या है, ये एक प्रेपोजिशन है, और द हमारा आर्टिकल है, और ईस्ट क्या है, ये भी, ये भी हमारा नाउन है। तो धीरे धीरे करके हम हर पूरे सेंटेंस में हर एक जो वर्ड है उसके बारे में समझेंगे। जो अगला चैप्टर होगा ना उसको बोलते हैं पार्ट ऑफ स्पीच। स्पीच मतलब एक सेंटेंस तो एक स्पीच ही है ना, तो जो पार्ट है उसके उसको समझेंगे। वो हमारे एट होते हैं, जैसे नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, उसको समझेंगे। तो इसमें हमने क्या समझा, फ्रेज क्या होता है, केवल एक केवल एक इंफॉर्मेशन देता है। तो सेंटेंस में आपको मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स कराए, आप इजीली इसको डिटेक्ट कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर समझिए इसको। अब हम थोड़ा सा ना समझते हैं क्लोज को। और देखो इसको समझो, क्लोज हमारा एक पूरा का पूरा चैप्टर है, इसको हम दोबारा भी पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर केवल एक मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि होता क्या है। तो क्लोज होता यह है कि एक सेंटेंस के अंदर, एक सेंटेंस के अंदर अगर आपको सब्जेक्ट और वर्ब, ध्यान रखो सब्जेक्ट और वर्ब, इसमें क्या लिखा है, such a group of words which form a sentence and contain subject and predicate. आप इसको ध्यान रखो, किसी सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट और वर्ब, इसमें प्रेडिकेट इसलिए लिखा है क्योंकि आपको इसमें वर्ब अभी सिखाया नहीं गया है, तो सब्जेक्ट को अलग करके जो बचा वो प्रेडिकेट है। ध्यान दो, देखो इसमें लिखा है, इसको एग्जामाइन करो यहाँ पर, he has a chain of gold, तो of gold, he has a chain which is made of gold. तो ध्यान रखो इसमें क्या लिखा है, पहले वाले ग्रुप में तो ये है फ्रेज, लेकिन सेकंड वाले में लिखा है he has a chain which is made of gold. देखो इसमें वर्ब भी है, इसमें सब्जेक्ट भी है, तो जिसमें वर्ब और सब्जेक्ट होता है वो हमारा होता है क्लोज। मैं इसको बहुत अच्छे से बताता हूँ क्लोज है क्या, ध्यान रखो, बस आप एक टर्म ध्यान रखो कि क्लोज का मतलब होता है सब्जेक्ट और वर्ब, लेकिन फ्रेज में सब्जेक्ट वर्ब नहीं होता, उसके अलावा जो बचा होता है वो हमारा क्या होता है, वो फ्रेज होता है, एक इन्फॉर्मेशन देता है। थोड़ा सा इसको जान लेते हैं कि क्लोज है क्या। अब इसको समझो, यहाँ पर एक सेंटेंस दिया है, it is the same dog that bit you last week, it is the same dog that bit you last week. ध्यान रखो ये पूरा का पूरा एक सेंटेंस है, यहाँ से लेके यहाँ तक का एक पूरा सेंटेंस है, लेकिन आप देखो कि इसमें छोटे-छोटे से सेगमेंट है। It is the same dog एक ये वाला पार्ट, और बिट यू लास्ट वीक एक ये वाला पार्ट। तो इसको और इस वाले को तो हम ध्यान दो कि जो बड़ा सा सेंटेंस है इसमें छोटे-छोटे से पार्ट वो सेंटेंस की तरह लगते हैं, लेकिन वो सेंटेंस होते नहीं है, वो एक्चुअली में होते हैं हमारे क्लोज, और ये हमारा क्लोज। ध्यान रखो कि जो बड़ा सा सेंटेंस है इसमें यहाँ पर समझो, I like coffee and Mary likes tea, तो एक सेंटेंस ये हो गया, एक सेंटेंस आपको कहोगे सर दो सेंटेंस थोड़ा ना है, यहाँ पर तो ये पूरा का पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक एक पूरा सेंटेंस है, लेकिन जो ये जो छोटे-छोटे पार्ट्स है ना, इसको हम एक्चुअली हम बोलते हैं क्लोज बोलते हैं इसको, छोटे-छोटे पार्ट्स को, क्योंकि पूरा तो एक सेंटेंस है, ये क्लोज है हमारा। इसकी पहचान क्या है क्लोज की? क्लोज की पहचान ये होती है कि इसमें सब्जेक्ट और वर्ब होता है। देखो इसमें सब्जेक्ट है, इसमें वर्ब है, बाकी कुछ दिया हो या नहीं दिया हो हमसे मतलब नहीं है, सब्जेक्ट होना चाहिए और उसके बाद वर्ब। ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब दिया सब्जेक्ट वर्ब, इसका मतलब इसमें क्लोज है। यहाँ पर भी आपको सब्जेक्ट दिया है, वर्ब दिया है, क्लोज है। इसमें भी देखो सब्जेक्ट दिया है और ये वर्ब दिया है, इसका मतलब ये इसमें क्लोज दे रखा है। इतनी बात समझ में आ गई। अगर आपसे कोई पूछता है क्लोज क्या होता है, क्लोज होता है सब्जेक्ट और वर्ब का जो कॉम्बिनेशन है, सब्जेक्ट और वर्ब का कॉम्बिनेशन को क्लोज बोलते हैं। तो एक सेंटेंस के अंदर छोटे-छोटे से पार्ट्स जिसको क्लोज बोला जाता है। अब ध्यान रखो, कुछ और समझो, छोटे छोटे से पार्ट्स को हमने क्या कहा, क्लोज कहा। अब उनको जोड़ने का काम एक बड़ा सेंटेंस कैसे बनेगा, छोटे छोटे क्लोज से, लेकिन उनको जोड़ना है। जैसे इसमें दो क्लोज हैं, एक ये वाली और एक ये वाली, इसको जोड़ने का काम यहाँ पर इसने किया, दैट ने किया, और यहाँ पर किया एंड ने। तो ध्यान रखो छोटे छोटे क्लोजेस को जोड़ने का काम करता है कंजंक्शन। अब आपको कि सर कंजंक्शन तो हमें पता नहीं है, कोई बात नहीं, मैं बताता हूँ आपको। जो हमारी जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है, पार्ट्स ऑफ स्पीच जो मैं अगले चैप्टर में आपको बताऊंगा, वो हमारे एट होते हैं, एट पार्ट्स ऑफ स्पीच, जिसमें से एक हमारा होता है कंजंक्शन, जो जोड़ने का काम करता है। एग्जाम्पल जैसे हमने कहा राम एंड श्याम, हम ऐसा यूज करते हैं ना, तो ध्यान रखो राम है एक वर्ड है, ये नाउन है, वैसे एक नाउन ये है, एक नाउन ये है, तो इन दोनों को जोड़ किसने दिया, एंड ने जोड़ दिया। तो ध्यान रखो जो कंजंक्शन होते हैं वो जोड़ने का काम करते हैं। इतनी बात समझ में आ गई कि अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि जोड़ने का काम कौन करता है, आप कहोगे सर कंजंक्शन करते हैं। इसमें क्या समझ में आया कि इसमें पूरा का पूरा सेंटेंस है, छोटे छोटे से पार्ट्स है, जिसको हम क्या बोलते हैं, क्लोज बोलते हैं। हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ठीक है। मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि जो क्लोज होता है वो ग्रुप तो होता है, लेकिन उसके अंदर सब्जेक्ट होता है, उसके अंदर वर्ब होता है। तो इतना मैंने आपको बता दिया है। अब ध्यान से समझो, जो क्लोज हमारे होते हैं वो दो तरह के होते हैं। जो क्लोज हमारे होते हैं वो दो तरह के होते हैं। एक हमारा होता है इंडिपेंडेंट क्लोज, इंडिपेंडेंट, एक होता है हमारा डिपेंडेंट, एक होता है हमारा डिपेंडेंट। बात समझ में आ गई? क्लोज है क्या? सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन है। एक क्लोज को दूसरे क्लोज से जोड़ने का काम कौन करता है? कंजंक्शन करता है। कितनी तरह के होते हैं? दो तरह के, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। अब हम समझते हैं इंडिपेंडेंट क्या होता है। देखो ध्यान दो, यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा है ही लाफ्स, तो मैं कहूँ इसमें ये सब्जेक्ट है, इसमें ये लाफ क्या है, वर्ब है। तो हमें क्या चाहिए क्लोज पहचानने के लिए? सब्जेक्ट और वर्ब चाहिए। तो इंडिपेंडेंट क्लोज क्या होता है कि अगर इंडिपेंडेंट मतलब जो क्लोज होता है उसमें दो ही वर्ड होने चाहिए, एक सब्जेक्ट और एक वर्ब। आप इसमें नोटिस करो कि इसके अंदर केवल दो शब्द हैं, टू वर्ड्स, लेकिन ये फिर भी अपने आप में कंप्लीट सेंस दे रहे हैं कि ही लाफ्स, वह हंसता है, because it contains one word subject and other word predicate. Predicate मतलब बेसिकली हम इसको देखो, अगर मैं आपसे कहूँ प्रेडिकेट, तो लेकिन ये प्रेडिकेट है क्या? ये प्रेडिकेट वर्ब है, ठीक है। यहाँ पर इसने प्रेडिकेट वर्ड क्यों इस्तेमाल किया? क्योंकि आपको देखो प्रेडिकेट के बारे में पता है ना। मैं आपसे कहूँ कि ये ही क्या है, हमारा सब्जेक्ट है, बचा क्या प्रेडिकेट। तो प्रेडिकेट के अंदर कुछ भी आ सकता है, और भी चीज़ें आ सकती है ना, लेकिन यहाँ पर मैं वर्ब बोल रहा हूँ आपको कि जो लाफ है ये वर्ब है।
तो इंडिपेंडेंट क्या होते हैं? सब सब्जेक्ट सब्जेक्ट और वर्ब का ऐसा ग्रुप जिसका कुछ अर्थ निकलता हो, कंप्लीट सेंस। तो मैं अगर आपसे कहूँ कि ये जो ये क्लोज है, आप कहोगे यस क्लोज है क्योंकि सब्जेक्ट वर्ब है। मैं आपसे कहता हूँ क्या ये सेंटेंस है, आप कहोगे सर ये तो क्लोज है। हाँ ये सेंटेंस भी है, क्योंकि एक जो इंडिपेंडेंट क्लोज होता है ना, एक ध्यान से सुनो इस वाली बात को, कि जो इंडिपेंडेंट क्लोज होता है जिसके अंदर सब्जेक्ट वर्ब होता है वो एक सेंटेंस का काम भी करता है। ध्यान देना, जो इंडिपेंडेंट क्लोज है वो एक सेंटेंस भी है, इसको कहीं पे लिख लो। अब दूसरा हमारा होता है डिपेंडेंट क्लोज। डिपेंडेंट क्लोज, अब डिपेंडेंट से आपको पता ही चल रहा है, डिपेंडेंट का मतलब होता है दूसरे पर डिपेंड करना। ध्यान दो इस चीज़ को। अब इस types ऑफ क्लोज को समझो, मैंने आपको बता दिया इंडिपेंडेंट क्लोज क्या है। देखो क्लोज का मतलब तो सब्जेक्ट वर्ब है, और इंडिपेंडेंट क्लोज क्या होता है वो पूरी जानकारी देता है आपको। ऐसा सब्जेक्ट वर्ब का ग्रुप जिसको पढ़ के आपको, जैसे मैंने कहा ही लाफ्स, तो वो अपने आप में पूरी जानकारी दे रहा है, इसका मतलब वो एक सेंटेंस भी है और इंडिपेंडेंट क्लोज भी है। अब इसका दूसरा नाम क्या है, इसका इसका होता है प्रिंसिपल क्लोज और मेन क्लोज। ध्यान रखो यहाँ पर इंडिपेंडेंट क्लोज, मेन क्लोज और प्रिंसिपल क्लोज इसी के नाम है कि प्रिंसिपल क्लोज को मेन क्लोज बोलते हैं और मेन क्लोज ही इंडिपेंडेंट क्लोज है। तो उसके तीन नाम है। कहीं पर अगर आपको लिखा है ना प्रिंसिपल क्लोज, उसका मतलब आपको मेन क्लोज के बारे में बात कर रहा है, मतलब independent, main clause, principal clause एक ही बात हो रही है। जो मैंने आपको इतनी देर से डेफिनेशन बता रहा हूँ वो एक ही की है। सेकंड हमारा होता है डिपेंडेंट क्लोज, मैंने बोल दिया डिपेंडेंट क्लोज। इसका दूसरा नाम होता है सब ऑर्डिनेट क्लोज। अब ये तीन तरह के होते हैं, ये होता है डिपेंडेंट, डिपेंडेंट क्लोज हमारे तीन तरह के, एक तुम्हारा नाउन क्लोज, एडजेक्टिव क्लोज और एडवर्ब क्लोज। इसमें केवल आपको यही जानने की ज़रूरत है इसको, क्योंकि हम जब दोबारा इस चैप्टर को पढ़ाऊंगा अलग से क्लोज का, तब आपको पूरा अच्छे से समझाऊंगा नाउन क्लोज क्या है, एडजेक्टिव क्या है, एडवर्ब क्या है। तो हमने क्या सीखा, फ्रेज समझ लिया कि इन्फॉर्मेशन, क्लोज क्या है, सब्जेक्ट वर्ब का कॉम्बिनेशन, दो तरह के होते हैं इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट। डिपेंडेंट कितने तरह के, तीन तरह के, नाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब। अब मैं आपको डिपेंडेंट के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ कि वो है क्या। इसमें तो हमने जान लिया कि भाई ही लाफ्स तो अपने आप में पूरी जानकारी दे रहा है, तो इसको हम क्या है एक सेंटेंस भी बोल सकते हैं कि ये group that can stand it own as a sentence की तरह काम करेगा। यहाँ पर समझो इसको, डिपेंडेंट क्लोज क्या है। Dependent clause is a group of words that also contain subject verb. जब मैं आपको बोल रहा हूँ कि क्लोज के अंदर सब्जेक्ट वर्ब होता है, तो चाहे इंडिपेंडेंट हो चाहे वो डिपेंडेंट हो, उसमें सब्जेक्ट वर्ब तो आपको मिलेगा, लेकिन but it is not a complete thought, इसीलिए इसको बोलते हैं। जैसे इसको समझो, यहाँ लिखा है because I woke up late this morning, क्योंकि मैं उठा दिस मॉर्निंग में, मैं लेट उठा, Because I woke up late this morning, तो आपको क्या समझ में आया? Because I woke up late this morning, तो ये अपने आप में पूरी जानकारी नहीं दे रहा, ये कह रहा व्हाट हैपेंड, क्या हुआ। अगर आप बोलो because I woke up late late this morning, तो मतलब ये पूरा सेंस नहीं दे रहा, इसका मतलब यहाँ पर ये डिपेंडेंट क्लोज है, ये डिपेंडेंट क्लोज है। डिपेंडेंट क्लोज का दूसरा नाम होता है सब ऑर्डिनेट क्लोज, ठीक है। इसको समझो, इसमें लिखा है when we arrived in class, जब हम क्लास में पहुंचे क्या हुआ। इसका मतलब है when we arrived in class कि जब हम क्लास में पहुंचे, तो इतनी सी बात से आपको पूरा सेंस पकड़ में नहीं आ रहा, इसका मतलब यहाँ ये क्या है, डिपेंडेंट क्लोज। आप कहोगे सर इसमें सब्जेक्ट वर्ब, ये सब्जेक्ट है ये वर्ब, चाहे उसमें पूरा दिया हो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सब्जेक्ट वर्ब दिया इसका मतलब ये क्लोज है। बात समझ में आ रही है कि इंडिपेंडेंट क्लोज पूरी जानकारी देता है, डिपेंडेंट क्लोज के अंदर भी सब्जेक्ट वर्ब होता है लेकिन वो पूरा सेंस नहीं देता। इसकी एक अच्छी पहचान क्या है, डिपेंडेंट क्लोज की सबसे अच्छी पहचान ये है कि वो होते हैं वो सब ऑर्डिनेट। मैंने आपको कंजंक्शन बताया ना अभी, हाँ, तो थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ, जब भी पूरा चैप्टर आएगा तो बताऊंगा। कंजंक्शन हमारे तीन तरह के होते हैं, एक होता है हमारा कोऑर्डिनेट, एक होता है सब ऑर्डिनेट, एक होता है कोरिलेटिव। कोरिलेटिव तो इसमें ध्यान दो, एक जो सेकंड नंबर का सब ऑर्डिनेट कंजंक्शन होता है, जब कंजंक्शन आ जाएगा तो इस बुक में ना इस चैप्टर को दोबारा पढ़ाया गया है, क्योंकि अभी आपको भी आपको सारी चीज़ें नहीं पता है तो आप कैसे इसको रिलेट कर पाओगे। तो ध्यान दो जो इसमें लिखा है ना बिकॉज, और लिखा है व्हेन, और एक और समझो ये लिखा है इफ, तो जो बिकॉज, व्हेन, इफ, ये सब के सब सब ऑर्डिनेट कंजंक्शन है। तो इनकी पहचान ये होती है कि ये सब ऑर्डिनेट कंजंक्शन से जुड़े होते हैं। कंजंक्शन क्या होता है, जोड़ता है, ध्यान रखो जोड़ता है। तो इसकी पहचान क्या है, या तो आप इसको पूरे को पढ़ो और पूरा सेंस नहीं निकल रहा तो इसका मतलब डिपेंडेंट है, या फिर पहचान लो सब ऑर्डिनेट कंजंक्शन। आपको कहोगे सर सब ऑर्डिनेट कंजंक्शन कितने होते हैं, तो देखो इसके लिए चैप्टर आपको पढ़ाऊंगा तो अच्छे से बताऊंगा, ठीक है, ध्यान से समझो। एक चीज़ और लास्ट में बताता जा रहा हूँ कि जो डिपेंडेंट क्लोज होते हैं वो कभी भी अकेले नहीं आएंगे। जब भी कभी डिपेंडेंट क्लोज होगा, जैसे लिखा है because I woke up late this morning, तो इसके बाद आपको कुछ ना कुछ एक और क्लोज जरूर मिलेगा, और वो क्या होगा, वो इंडिपेंडेंट होगा। तो ध्यान रखना, जब कभी डिपेंडेंट क्लोज आएगा तो उसके साथ एक और क्लोज आना कंपलसरी है, और वो होगा इंडिपेंडेंट क्लोज। तो वही चीज़ इसमें लिखी है कि the dependent clause can not stand its own, वो कभी भी अकेला नहीं आएगा सेंटेंस में। It is dependent on being attach to the independent clause, कि इसके साथ आपको एक और क्लोज मिलेगी, वो होगा हमारा इंडिपेंडेंट क्लोज। और इंडिपेंडेंट क्लोज का दूसरा नाम क्या होता है, प्रिंसिपल क्लोज या फिर मेन क्लोज।